अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं Zulekha Arafat, Zulekha's kitchen dot com से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही डिफरेंट और crispy Prawn popcorn. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये 250 ग्राम झींगे हैं, मीडियम साइज़ हैं, आप बड़े साइज़ के भी ले सकते हैं जंबो प्रॉन्स। और इसकी छील निकाली हुई है, रग निकाले हुए, दो तीन पानी से धो के मैंने इसे 10-15 मिनट के लिए नितारने के लिए साइड पर रख दिया था। अब मैं इसे एक बाउल के अंदर डालती हूँ और थोड़ा सा नमक डालिए स्वाद अनुसार। इसके साथ साथ डालिए आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच गार्लिक पाउडर और एक छोटा चाय का चम्मच ऑनियन पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच नींबू का रस डालिए। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। आधे घंटे के लिए मैरिनेट करने ढक कर साइड पर रख दीजिए। वैसे आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, ढक कर फ्रिज में रख दीजिएगा। साइड बाय साइड हम दो तीन चीज़ें बनाकर रख देते हैं। एक प्याली के अंदर मैंने यह अंडा फोड़ के डाला है और अब इसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल देती हूँ। चाहिए तो तकरीबन समझिए ना एक से दो टेबलस्पून जितना दूध डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। एक दूसरे प्याले के अंदर वन फोर्थ कप मोटे वाले ब्रेड क्रम्स डालिए। मैं पैन को डाल रही हूँ। इसके अंदर डाल दीजिए वन फोर्थ टी स्पून पेपरिका पाउडर। अगर पेपरिका पाउडर ना हो तो लाल मिर्ची का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। One fourth teaspoon garlic powder और one fourth teaspoon onion powder. ये तीनों चीज़ डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इन्हें भी साइड पर रख दीजिए। अब तीसरा बाउल लीजिए और उसमें डालिए हाफ कप जितना मैदा और वन फोर्थ कप से कम कॉर्नफ्लावर डालिए। अब इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, आधा छोटा चाय का चम्मच गार्लिक पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच ऑनियन पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच पेपरिका पाउडर। अगर ये ना हो तो हमारी सादी लाल मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं और आधा छोटा चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर। ये सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कीजिए और इसे भी साइड पर रख दीजिए। चलिए अब आधा घंटा हो चुका है और ये तीनों चीज़ें प्रिपेयर हो चुकी है। मैरिनेटेड प्रॉन्स भी यहाँ साइड पर मैंने रखे हैं। अब मैरिनेटेड प्रॉन्स को चम्मच की मदद से या कांटे की मदद से आप ये जो ड्राई फ्लावर मिक्सचर है उसमें डालिए, पाँच छः एक टाइम पे डालिए और इसे अब ढक्कन से ढक दीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे मिक्स हो गए ना, तो मैं फिर से थोड़े से डाल देती हूँ वापस इसके अंदर और फिर से इसे ढक्कन ढक कर थोड़ा सा अच्छा शेक करूँगी इसे ढक्कन ढक कर, क्योंकि इससे क्या हमारे हाथ गंदे नहीं होंगे। और दूसरी बात ये है कि हमारे हाथ पे आधे से ज़्यादा तो चिटक जाता है, तो इसमें कुछ लगता ही नहीं है, फिर वो क्रिस्पीनेस नहीं आता है।
मैंने फिर से खोला और बाकी के जो बचे हुए हैं फिर से डाल देती हूँ। सब एट ए टाइम इसके लिए नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो क्या होगा एक साथ सब चिटक जाएंगे और ड्राई फ्लावर के अंदर अलग अलग कोट नहीं होंगे। इसके लिए अब मैं थोड़े थोड़े बैचेस के अंदर डाल के इन्हें इस तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। चलिए बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, हाथ भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुए हैं और इसको कोट बहुत अच्छे से हो चुके हैं प्रॉन्स को। अच्छा, अब मैं क्या कर रही हूँ, सिंगल सिंगल पीस को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ हाथों की मदद से। आप चाहें तो चम्मच की मदद से कर सकते हैं। अब ये जो पैन को ब्रेड क्रम्स हमने साइड पर रखा है वो सारा ये जो हमने मैदे का मिक्सचर बना के रखा है जो बचा हुआ उसमें डाल दीजिए और उसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये जो प्रॉन्स है इसे चम्मच की मदद से दो तीन डालिए अंडे के मिक्सचर के अंदर, बहुत अच्छे से लोटिए और ये जो ड्राई फ्लावर मिक्सचर बना के हमने रखा है साइड पर उसके ऊपर डाल दीजिए। फिर से तीन चार अंडे के अंदर डालिए जो प्रॉन्स बना के रखा है हमने, उन्हें अच्छे से लोटिए और ये जो ड्राई फ्लावर मिक्सचर है उसमें डाल दीजिए। अब ड्राई फ्लावर मिक्सचर का ढक्कन बंद कीजिए और उसे बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, तो हमारे हाथ गंदे भी नहीं होंगे और उसमें जो कोटिंग होगी वो बहुत ही अच्छी होगी और उसके वजह से वो बेहतरीन क्रिस्पी बनेंगे। साइड बाय साइड मैंने तेल को गरम करने रख दिया था फास्ट आंच पर। जब अच्छा गरम हो गया तो मैंने आंच मीडियम कर दी है। तो आप देख सकते हैं हमारा फर्स्ट बैच रेडी है प्रॉन्स का। तो एक एक करके गरम गरम तेल के अंदर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये सारे को डाल दीजिए और मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए। उलट पलट करते रहें और मीडियम आंच पर तब तक फ्राई करें जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते दोनों जगह से। अब जब तक मीडियम आंच पर फ्राई हो रहे हैं तब तक मैं दूसरा बैच बना लेती हूँ। इसी तरीके से मैं अंडे के अंदर डाल रही हूँ चम्मच की मदद से, ये सूखे वाले ड्राई फ्लावर के अंदर डाल देती हूँ और थोड़ा सा एक और बैच बना लेती हूँ। तो ये दूसरा बैच मेरा रेडी हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ पर मैंने सारे ही अंडे में डाल दिए क्योंकि क्या है ना, फिर अंडा बच जाता है तो फिर ज़बरदस्ती का फेंकने में ना जाए ना, यूज़ में आ जाए। इसके लिए मैंने पूरे अंडे में डाल के इस तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसे एक एक पीस को डायरेक्टली मैं वो ड्राई फ्लावर के अंदर डाल देती हूँ। बीच बीच में उलट पलट भी करते जाएं हमारे प्रॉन्स पॉपकॉर्न को। एक एक ड्राई फ्लावर मिक्सचर के अंदर डालते जाइए। आप चाहें तो फिर से दो तीन बैचेस में बना सकते हैं। मैंने दूसरे बैच में ही यही बैच में सारा बना लिया और इसे बहुत अच्छे से ढक्कन ढक के मिक्स कर लेती हूँ और ये दूसरा फाइनल बैच रेडी कर लेती हूँ। आप चाहें तो दो से तीन बैच के अंदर इन्हें इस तरीके से बना सकते हैं। अच्छा, अभी जैसे आपने बहुत ज़्यादा डाल दिए इस तरीके से और आपको लग रहे हैं एक दूसरे में एंटेंगल्ड हो गए, तो आप क्या कीजिए, एक एक लीजिए, थोड़ा सा ड्राई फ्लावर मिक्सचर के अंदर इस तरीके से हाथों की मदद से उन्हें कोट कीजिए इवनली और फिर उन्हें फ्राई कर लेना।
अब ये मैं आती हूँ फिर से फ्राइंग के ऊपर। बार बार मैं उलट पलट बीच में कर रही थी और अब जब गोल्डन ब्राउन दोनों बाजू से हो गए और क्रिस्पी हो गए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर डाल दीजिए और इसी तरीके के सारे बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। वैसे हमने बहुत मच्छी और प्रॉन्स की रेसिपीज़ अपडेट की है हमारे चैनल पे, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देते हैं, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही डिलीशियस तो हैं ही बट बहुत ही मज़ेदार बने हैं। इन्हें गर्मा गर्म सर्व कीजिए टमाटर सॉस के साथ, केचप के साथ, या फिर मैं तो सादे मायोनीज़ के साथ सर्व कर रही हूँ। बहुत ही मज़ा आ रहा है खा के और बहुत ही क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी। अगर आप मेरी रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़।